बिस्मिल्लाइ वख्मार वाहिम अस्सलामुलेकूं डियर स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे 10th क्लास मैथेमेटिक्स की जो बुक का विटा उसका चैप्टर नमबर 1 और चैप्टर नमबर 1 की जो लास्ट वाली एक्सराइज 1.4 है विटा 1.4 एक्सराइज क लास्ट वाला question question number 10 जो है जिसमें आरे पास ये value हमें दी हुई है और क्या कहता है इसमें विटा आपने इसको हल करना है इसका solution set find करना है यानि के x की value find करनी है किस तरह से विटा करेंगे इसका जो question number 9 जो इससे पिछली वीडियो में हमने किया था same उसी method से विटा इसको कर value same है तो जो same है बटा उसको let कर लेना है फर्ज कर लेना है कि वो किसके equal है y के equal है कौन सी value x square plus 3x ये बटा जो दोनों के अंदर same थी उसको हमने किसके equal let कर लिया y के अब इस दोनों की जगा क्या आजेगा y तो क्या बच गया square root यहां पर बटा y आ गया और plus 8 उसके बाद plus square root और इन दोनों की जगा भी क्या आगया y plus ये वला 2 is equal to 3 clear हो गया अब बटा आपने दोनों तरफ क्या कर लिया square ले लिया अब दोनों तरफ आपने इसका क्या ले लिया scale ले लिया ताकि scale root को हम खत्म कर सकें तो जब बटा scale लिया तो इदर आपके पास scale root वाली दो values है ठीक है दोनों के दरम्यान में plus है तो इसका मतलब ये पहली A plus ये दूसरी B तो ये A plus B का scale open करेंगे क्या हैगा बटा सबसे पहले A की value है Y plus 8 A का scale फिर plus B का scale वो है Y plus 2 उसके बाद plus 2 A B A की जगा है बटा Y plus 8 और multiply B की जगा है scale root के अंदर Y plus 2 ये बटा आपके पास आगया A square plus B square plus 2 A B यानि A plus B का जो scale है is equal to right side पे बटा 3 है 3 का scale कितना होजेगा 9 होजेगा उसको आपने scale को लिख लिया अब बटा यहां पे देखें ये scale root से काट हो रहा है तो ये क्या आ गया Y plus 8 प्लस इधर बटा ये भी इससे काट हो रहा है तो ये कितना आ गया Y plus 2 और फिर plus ये 2 और ये बटा दोनों value जो है वो एक is scale root के अंदर आजेंगी क्योंकि multiply हो रही है एक है Y plus 8 और एक है बटा आपके पास Y minus, sorry Y plus 2 और equal to किसके है 9 के अब ये देखें बटा यहां पे आपके पास 1 Y ये और एक ये दोनों add होके कितने होगे 2 Y उसके बाद बटा ये 8 plus 2 कितना हो गया 10 ये भी आ गया उसके बाद बटा ये जो 9 है ये इदर plus का है तो इस side पे आके क्या होजेगा minus का होजेगा और ये वाली जो value है बटा सारी scale root वाली ये इदर plus है दूसरी तरफ जाके minus 2 और scale root के अंदर क्या है बटा Y plus 8 और Y plus 2 इसको as it is लिख लिया अब बटा ये आ गया 2 Y plus 10 में से 9 minus करेंगे तो 1 बज़ेगा उसके बाद इदर है बटा minus 2 और उसके साथ क्या है scale root के अंदर Y plus 8 और multiply Y plus 2 जो है अब बटा एक value scale root के बगार है और दूसरी साइट पे scale root वाली value है तो फिर scale root को खतम करने के लिए आपने again दोनों तरफ क्या किया बटा scale ले लिया तो अब इदर बटा आपके पास दो values है एक ये वाली और एक ये वाली दोनों के दरमयान में plus है इसका मतलब फिर A plus B का जो scale है इसका formula यहां पे लगेगा बटा A की जगा अब 2Y है और B की जगा 1 है तो अब बटा आगया A का scale उसके बाद प्लस B का scale प्लस 2 इंटू A और इंटू B B की जगा 1 है इक्वल और इक्वल के दूसरी साइट पे यह जो माइनस है यह इस scale की वज़ा से खतम होजेगा 2 का scale 4 आजेगा और यह scale scale root से काट ज 2 जो है clear अब बटा next step में क्या होगा 2 का scale लेंगे तो वह 4 होजेगा Y का scale लेंगे उपर Y square प्लस 1 का scale 1 ही आएगा प्लस 2 को Y से किया 2 को पहले बटा हम किस से करेंगे 2 से 4 और 4 को 1 से करेंगे 4 साथ यह वाला Y is equal to दूसरी साइट पे है 4 और 4 के साथ बटा यह दोनों value multiply हो र तो Y पहले इन दोनों से होगा Y Y से होगा तो Y का scale आ गया फिर Y बटा 2 से होगा तो 2 Y उसके बाद 8 को Y से करेंगे तो 8 Y होजेगा और 8 को बटा 2 से करेंगे तो यह 16 आजेगा आपके पास अब इदर आ गया 4 Y का scale प्लस 1 प्लस 4 Y is equal to 4 और इसके साथ है बटा Y स्केर प्लस 2 Y और 8 Y 10 Y हो गया और उसके बाद प्लस 16 आ गया बटा अब हमने क्या करने है इसको आगे इदर solve करते है बटा क्या आता है हमारे पास है यह हमने एक line लगा ली और इदर बटा आपके पास प्लस 1 प्लस 4 Y is equal to right side पे बटा यह 4 Y स्केर से होगा तो क्या होजेगा 4 Y का स्केर उसके बाद 4 को बटा 10 से करेंगे तो 40 प्लस 40 Y आजेगा उसके बाद बटा 4 को हम किस से करेंगे 16 से करेंगे तो यह प्लस का 64 आजेगा बटा अब next step में क्या होगा सारी value left side पे ले आएंगे 4 Y स्केर प्लस 1 प्लस 4 Y और यह जो 4 Y स्केर है यह left side पे आकर minus का होजेगा 40 भी आकर minus का होजेगा और 64 भी बटा minus का होजेगा equal के दूसरी side पे क्या बच जेगा 0 यह तीनों value right side पे थी उनको उठा के हम left पे ले आये तीनों plus की थी तीनों minus की होगी और right side पे क्या बच गया फिर 0 अब यह 4 Y स्केर इस 4 Y स्केर से कट गया अब बटा यह जो Y वाली रकम है एक 4 Y है और एक minus 40 Y है दोनों को plus minus करेंगे तो minus का 36 Y आजेगा और यह जो Y के बग minus करेंगे तो minus का 63 आजेगा is equal to 0 अब बटा यह minus का 36 Y इदर ही यह बटा minus का जो 63 है जब दूसरी side पे जाएगा right side पे तो plus का होजेगा अब हमने Y निकालना था Y के साथ 33 multiply हो रहा है minus का इदर आके क्या होजेगा divide होजेगा तो Y का answer हमारे पास बटा क्या हाजेगा यहाँ प तो वैसे शुरू में आजेगा इसको अगर हम 3 से करेंगे तो बटा 21 आएगा और इसको 3 से करेंगे तो यह कितना आजेगा 12 है उसके बाद इसको फिर 3 से करेंगे तो यह बटा कितना आजेगा आपके पास 7 आजेगा और इसको 3 से करेंगे तो यह 4 आजेगा इसका मतलब Y क answer आया है तो y को रखा किसके equal था x square plus 3x के equal है तो आब इस y की जगा वही value x square plus 3x और equal किसके आई है minus 7 over 4k तो y की जगा वही value और यह इसके equal आगी बिटा अब यह 4 जो है वो right side पे divide हो रहा है plus 12x और यह इधर बिटा क्या बाद जेगा equal के minus 7 बाद जेगा तो 4x square plus 12x और यह जो minus 7 है यह बिटा दूसरी side पे left side पे आएगा तो यह plus का 7 हो जेगा और equal के दूसरी side पे क्या बाद जेगा 0 बाद जेगा अब यह देखें आपके पास यह quadratic equation मान गई है x के हिसाब से यानि x square वाली रकम x वाली और x के बगार equal to 0 अब बिटा इसके factor नहीं बनते तो फिर इसको solve किस से करेंगे factorization नहीं होगी तज़ी नहीं होगी तो फिर बिटा इसको quadratic formula से यानि दो दरजी formula से solve करेंगे उसके लिए बिटा हमारे पास a की जो रकम है वो 4 है यानि x square के साथ जो है b की रकम बिटा जो है वो 12 है x वाली और c की रकम last वाला 7 है तो अब बिटा हमने यहाँ पे क्या किया quadratic formula लगाया x is equal to minus b plus minus जज़र b square minus 4ac divided by 2a यह बिटा quadratic formula है अब इसमें value put कर दें अब बिटा value क्या आएंगी x is equal to minus b की जगा बिटा हमारे पास value है 12 फिर plus minus square root b का square यानि 12 का square फिर minus 4 a की जगा बिटा value है हमारे पास 4 और c की जगा value है 7 divided by सारे के निचे 2a की जगा 4 यह बिटा जो value थी a b c की इस equation से जो निकाली थी वो हमने quadratic formula में put कर दी अब बिटा यह आगया x is equal to minus 12 plus minus square root के अंदर क्या आजेगा बिटा 12 का square लेंगे तो 144 minus उसके बाद बिटा आगे multiply करना है आपने calculator पकड़ लें ताके गलती ना हो 4 multiply 4 multiply 7 इन तीनों को multiply किया तो बिटा यह आगया 112 112 आगया यह आपने लिखा divided by 2 को 4 से किया तो यह 8 आगया x is equal to minus 12 plus minus square root अब बिटा 144 में से minus करने 112 को 144 minus 112 यह बिटा आपके पास आजेगा 32 आजेगा divided by 8 अब बिटा 32 का square root नहीं होता जज़र नहीं होता तो इसको मजीद क्या कर सकते हैं minus 12 plus minus यह जो 32 है इसको 16 multiply 2 लिखा 16 को 2 से multiply करेंगे 16 को 2 से करेंगे तो 32 होगा divided by 8 अब यह बिटा इसकी जगा यह क्यों लिखा था ताके यह बिटा आम इस तरह का सके 16 का square root 4 होता है और square root के अंदर फिर बाकी 2 बाच ज़ेगा और नीचे के यह बिटा 8 है अब x is equal to अब एक रकम यह है बिटा और एक यह वाली रकम है इन दोनों में देखे 4 कामन आ रहा है बिलकुल आ रहा है तो जब आप 4 कामन लोगे माइनस 12 में से तो यह माइनस 3 बाच ज़ेगा प्लस माइनस यह वाला इन दो वैल्यू में से 4 कामन लोगे तो यह बिटा square root 2 बाच ज़ेगा और divided by 8 अब इस 4 को इस 8 से cut करेंगे तो क्या आजेगा 2 आजेगा तो x का जो आंसर आ गया वो उपर आ गया बिटा माइनस 3 प्लस माइनस के रूट 2 यह वाला और divided by 2 नीचे यह तो यह बिटा आपके पास x का आंसर आ गया और यह हमारा solution set है हल सेट है क्या माइनस 3 प्लस माइनस के रूट 2 divided by 2 यह बिटा आपका जो question number 10 था वो भी solve हो गया 1.4 exercise chapter number 1 10th class mathematics का यह बिटा complete हो गया अगर इस question में बिटा यह इस से पीछे जितरे हमने question किये हैं पूरी exercise के किसी भी question के अंदर कोई भी मसला हो कोई question ना मिल रहा हो तो फिर भी बिटा नीचे सक्रीन पे आपको मेरा number नजर आ रहा है आप मुझे call करके message करके या comments में मुझे पूछ सकते हैं उसके अलावा बिटा अगर आपको किसी भी subject के हल शुदा notes, guest paper या paper pairing scheme चाहिए तो उन सब का link नीचे description में दिया हुआ है ऐसी वीडियो के वहाँ से जागे आप download कर सकते हैं वीडियो पसंद आती है तो इनको ज्यादा से ज्यादा like और share करने है और चैनल को सबस्क्राइब कर लेना ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम नई वीडियो अपडेट बहाँ सानी मिल सकें अल्ला हाफेज, खुश रे